I know you told your friend you're.
Hello everyone, good morning, welcome back to our channel. आज मैं फिर से वापस आ गई हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तो आज मैं जो लेके आई हूँ वो है पोहा का कटलेट। तो पोहा का कटलेट बनाने के लिए मैंने ये पोहा लिया हुआ है। पोहा मैंने पैकेट वाला लिया हुआ है, ये साफ़ होता है। तो मैंने एक से डेढ़ कप पोहा लिया है। इसमें मैं एक कप पानी डाल देती हूँ। इसको सोक करने के लिए मैं इसे रख देती हूँ पंद्रह मिनट के लिए, पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो चलिए इसे सोक करके रख देते हैं। पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं तो अब चेक कर लेते हैं कि पोहा ने पानी को सोक कर लिया है या नहीं। तो ये देखिए, पानी बिल्कुल सोक हो गया है, पोहे ने अच्छे से पानी को सोक कर लिया है। तो अब मैं इसको मैश करके तोड़ देती हूँ। ये टूट जाएगा, टूटने के बाद फिर मैं इसको मैश करूँगी अच्छे से ताकि इसका एक डो बन जाए। ये देखिए, इस तरह से करने पे पता चल जा रहा है कि पोहे ने पानी अच्छे से सोक कर लिया है। पोहे को मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। अब मैंने ये चार से पाँच आलू लिए हुए हैं। ये आलू मैंने बॉयल करके लिया हुआ है, बॉयल करके पील कर लिया है। तो इसको भी मैं इसमें मैश करके डाल देती हूँ। तो डाल दिया मैंने। पोटैटो यानी कि आलू को भी मैं इसमें अच्छे से मैश करके मिक्स कर ले रही हूँ। ये देखिए इस तरह से। और जिससे कि आलू यानी कि पोटैटो इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए और इसका एक परफेक्ट डो बन जाए। तो इस तरह से मैं इसे मैश कर लिया मैंने। अब मैंने हाफ कप के करीब बेसन लिया हुआ है, ये इसमें मैं डाल देती हूँ। बेसन डालने पे बाइंडिंग अच्छे से हो जाएगी और ये जो मैं कटलेट बनाऊंगी ये टूटेगा नहीं, अच्छे से बन जाएगा। और ये मैंने प्याज लिया हुआ है और हरी मिर्च कट करके लिया हुआ है, तो इसको भी मैं इसमें डाल देती हूँ एक एक करके। प्याज डाल दिया मैंने, उसके बाद मैंने हरी मिर्च भी डाल दी। प्याज और हरी मिर्च डालने के बाद इसमें मैं कुछ मसाले ऐड करूँगी, यानी कि डालूँगी। तो मसालों में मैंने हल्दी पाउडर लिया है, ये मैंने इसमें डाल दिया। इसके बाद मैंने ये गरम मसाला पाउडर एक चम्मच लिया हुआ है, ये भी मैंने इसमें डाल दिया। इसके बाद फिर धनिया पाउडर, ये भी मैं इसमें डाल देती हूँ। धनिया पाउडर भी मैंने वन स्पून के करीब लिया हुआ है। इसके बाद फिर जीरा पाउडर, जीरा पाउडर भी मैंने वन स्पून के करीब लिया हुआ है, ये भी मैंने इसमें डाल दिया। अब मैं इसमें नमक यानी कि साल्ट ऐड कर लेती हूँ। ये आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे टू स्पून नमक को डाला है, ऐड किया है। तो अब मैं इसमें सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। अच्छे से मिक्स होने पे ही इसका कटलेट बनेगा। अगर ये अच्छे से मिक्स नहीं होगा तो ये कटलेट टूटने लगेंगे, बनेंगे नहीं अच्छे से। तो मैं अपने हाथों से इसे अच्छे से मिक्सअप कर लेती हूँ।
ये देखिए, मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिला के इसका डो रेडी कर लिया है, तैयार कर लिया है। तो अब इसके मैं कटलेट बनाऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। ये मैंने बाउल में ऑयल लिया हुआ है। ऑयल को मैं अपने हाथों में लगा के थोड़ा थोड़ा हाथों में लगा के इसके कटलेट बनाऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो इस तरह से इसकी पहले मैं बॉल बना लूँगी। बॉल बनाने के बाद फिर इसको दबा के कटलेट बना लूँगी।
I know you told your friend you're not okay. And tell
इसी तरह एक एक करके सारे डो का मैं कटलेट बना लेती हूँ। ये देखिए मैंने सारे कटलेट बनाकर रेडी कर लिए हैं। तो अब इसको डीप फ्राई करना है। तो चलिए चलते हैं इसे डीप फ्राई करने के लिए। डीप फ्राई करने के लिए मैंने गैस ऑन कर दिया है। इस पे मैं अब कढ़ाई रख दूंगी गर्म होने के लिए। ये मैंने लोहे की कढ़ाई ली हुई है, इसमें मैं डीप फ्राई करूंगी। तो इसे गर्म होने देते हैं। गर्म होने के बाद इसमें मैं ऑयल डालूंगी। ऑयल डालने के बाद ऑयल को गर्म होने का वेट करूंगी। ऑयल गर्म हो जाएगा, उसके बाद ही मैं इसमें कटलेट डालकर डीप फ्राई करूंगी। कढ़ाई गर्म हो गई है, अब इसमें मैं ऑयल डाल देती हूँ। ऑयल में मैंने रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है, तो ये मैंने इसमें ऑयल डाल दिया। अब ऑयल को गर्म होने देते हैं। गर्म होने के बाद ही इसमें डीप फ्राई करना है, नहीं तो ये कटलेट खुल सकते हैं, टूट सकते हैं। तेल गरम हो गया है, तो अब मैं ये जो मैंने कटलेट बना के रखा है इसको एक एक करके इसमें डाल देती हूँ। ध्यान रहे कि गैस के फ्लेम को मीडियम ही रखना है। गर्म हो जाने पे गैस के फ्लेम को मीडियम कर देना है। मीडियम आंच पे ही ये धीरे धीरे फ्राई होंगे और क्रिस्पी और क्रंची बनेंगे। तो ये देखिए मैंने डाल दिया। तो थोड़ी देर हो गई है, अब मैं चेक कर लेती हूँ कि एक साइड से हो गया है या नहीं। तो ये देखिए ये एक साइड से हो गया है। मैं पलट देती हूँ एक एक करके सभी कटलेट को। ये देखिए दोनों साइड से, अब दोनों साइड से हो जाएंगे, फिर मैं इसे निकालूंगी। पलटने के बाद थोड़ी देर इसे कुक होने देते हैं। ये दोनों साइड से कुक हो चुके हैं। ये देखिए देखने में कितना यमी और टेस्टी लग रहा है। और ये देखने में टेस्टी और यमी है, इसके साथ साथ ये क्रंची और क्रिस्पी भी हैं। तो अब मैं इन्हें दो दो तीन तीन करके निकाल लेती हूँ। तो इस तरह से मैंने निकाल लिया। अब ये बनकर तैयार हो गए हैं। तो अब चलते हैं सर्विंग की प्रोसेस में। सर्विंग के लिए मैंने एक प्लेट ली है। प्लेट में मैं सॉस चटनी सर्व करूंगी। ये मैंने दो चटनी ली है। मैंने ये हरी चटनी ली है और ये मैंने इमली की चटनी ली हुई है। तो चलिए अब इसमें कटलेट भी रख देते हैं। कटलेट एक एक करके मैं इसमें रख देती हूँ। ये देखिए देखने में कितने यमी लग रहे हैं।
तो आप ट्राई कीजिए इसे और टेस्ट करिए और मुझे बताइए कि आपको कैसी लगी ये रेसिपी और मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए। तो thank you friends, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे जाके उसे सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye bye, मिलते हैं।